प्रश्न एक, total station में ऑटोमेशन का मुख्य लाभ क्या है? ए, मापन की सटीकता, बी, समय की बचत, सी, मानव त्रुटि में कमी, डी, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न दो, ऑटोमेटेड totalstation में डेटा संग्रहण के लिए कौन सा माध्यम उपयोग होता है? A, flash memory, B, hard disk, C, cloud storage, D, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न तीन, totalstation का कौन सा हिस्सा ऑटोमेशन में महत्वपूर्ण है? A, lens, B, software, C, tripod, D, battery. Uttar B, software. प्रश्न चार, ऑटोमेटेड totalstation को नियंत्रित करने के लिए कौन सी तकनीक का उपयोग किया जाता है? A, WiFi, B, Bluetooth, C, GPS, D, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न पाँच, ऑटोमेशन से totalstation के किस कार्य में सुधार होता है? ए, दूरी मापन, बी, कोण मापन, सी, डेटा संग्रहण, डी, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न छह, किस प्रकार के totalstation में अधिकतम ऑटोमेशन होता है? A, analogue, B, digital, C, semi automated, D, पूर्ण ऑटोमेटेड। उत्तर डी, पूर्ण ऑटोमेटेड। प्रश्न सात, totalstation में ऑटोमेशन के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? A, Canadian dollar software, B, GIS software, C, सर्वेक्षण सॉफ्टवेयर, डी, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न आठ, ऑटोमेशन के कारण डेटा मापन की प्रक्रिया में क्या लाभ होता है? ए, त्रुटियों में कमी, बी, तेजी से मापन, सी, दोनों ए और बी, डी, कोई नहीं। उत्तर सी, दोनों ए और बी। प्रश्न नौ, totalstation में ऑटोमेशन के लिए किस प्रकार के सेंसर्स का उपयोग किया जाता है? A, laser sensors, B, thermal sensors, C, optical sensors, D, सभी। उत्तर ए, लासर सेंसर्स। प्रश्न दस, totalstation में ऑटोमेशन का उपयोग किन क्षेत्रों में किया जाता है? ए, निर्माण, बी, भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, सी, परिवहन, डी, सभी। उत्तर डी, सभी। प्रश्न ग्यारह, ऑटोमेटेड totalstation के डेटा को किस माध्यम से संचारित किया जा सकता है? A, WiFi, B, mobile data, C, दोनों ए और बी, डी, केवल यूएसबी। उत्तर सी, दोनों ए और बी। प्रश्न बारह, totalstation में ऑटोमेशन के लिए कौन सी बैटरी का उपयोग होता है? ए, रिचार्जेबल बैटरी, बी, सामान्य battery, C, lithium battery, D, सभी। उत्तर ए, रिचार्जेबल बैटरी। प्रश्न तेरह, ऑटोमेटेड totalstation का उपयोग करने के लिए किस प्रकार की शिक्षा की आवश्यकता होती है? ए, बुनियादी सर्वेक्षण ज्ञान, बी, कंप्यूटर ज्ञान, सी, दोनों ए और बी, डी, कोई नहीं। उत्तर सी, दोनों ए और बी।
प्रश्न चौदह, कौन सा डेटा ऑटोमेटेड totalstation में पहले से संग्रहित होता है? ए मानचित्र डेटा, बी स्थलाकृति डेटा, सी दोनों ए और बी, डी कोई नहीं। उत्तर सी दोनों ए और बी। प्रश्न पंद्रह, total station में ऑटोमेशन से उपयोगकर्ता इंटरफेस कैसा होता है? ए सरल, बी जटिल, सी बिना इंटरफेस, डी केवल टेक्स्ट आधारित। उत्तर ए सरल। प्रश्न सोलह, ऑटोमेशन के लिए totalstation में कौन सी तकनीक का उपयोग होता है? ए जीपीएस तकनीक, बी आईएमयू तकनीक, सी दोनों ए और बी, डी कोई नहीं। उत्तर सी दोनों ए और बी। प्रश्न सत्रह, totalstation में डेटा को संचालित करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग होता है? A T C P I P, B F T P, C H T T P, D सभी। उत्तर डी सभी। प्रश्न अठारह, ऑटोमेटेड totalstation में कौन सी सुविधाएं शामिल होती हैं? ए स्वचालित स्तरिंग, बी स्वचालित डेटा संग्रहण, सी स्वचालित मापन, डी सभी। उत्तर डी सभी। प्रश्न उन्नीस, totalstation में ऑटोमेशन का सबसे बड़ा लाभ क्या है? ए सटीकता, बी सुरक्षा, सी दक्षता, डी सभी। उत्तर डी सभी। प्रश्न बीस, totalstation में ऑटोमेशन से डेटा विश्लेषण की प्रक्रिया में क्या सुधार होता है? ए तेजी, बी सटीकता, सी उपयोग में सरलता, डी सभी। उत्तर डी सभी।